तो फ्रेंड्स, मैं शेयर करूंगी आज आपके साथ क्रिस्पी और टेस्टी से आलू के चिप्स की रेसिपी। और ये जो चिप्स है, इनकी एक खासियत है, ना तो आपको इसके लिए आलू को धूप में सुखाना है, ना ही आपको आलू को उबालना है और ना ही इसके लिए फिटकरी चाहिए, ना ही नींबू चाहिए। सिर्फ पाँच मिनट में ये जो आलू के चिप्स है सीधे ऐसे ही बनकर तैयार हो जाएंगे। बिल्कुल सिंपल तरीके से मैंने चिप्स को बनाया है और अगर आप भी मेरे बताए हुए तरीके से चिप्स बनाते हैं तो गारंटी से आपके चिप्स भी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत बढ़िया बनेंगे। अब चिप्स बनाने के लिए आप जितने भी चिप्स बनाना चाहते हो उसके हिसाब से आलू ले सकते हैं। तो मैंने ये तीन आलू लिए हैं। सबसे पहले आलू को अच्छे से धोकर इसे साफ़ कर लेना है और आलू का इस तरह से छिलका निकाल लेना है। अब आलू का छिलका निकालने के बाद जैसे ही आलू को आप छीलते जाएंगे, आपको इसे एक बड़े बर्तन में पानी में लेकर उसमें डालते जाना है। अब छीलने के बाद आप इस तरह से अगर पानी में आलू को डालते जाएंगे तो जो आपके आलू है वो बिल्कुल भी काले नहीं पड़ेंगे।
अब आप
चिप्स स्लाइसर से भी चिप्स बना सकते हैं, नहीं तो इस तरह का कद्दूकस सबके पास होता है, आप इससे भी आसानी से चिप्स बना सकते हैं। इस तरह के कद्दूकस से ही बिना दिक्कत के साथ बहुत बढ़िया चिप्स बनते हैं। अब आप ये देखिए कितने अच्छे और कितने पतले पतले जो आलू के चिप्स है वो बन रहे हैं। बस सारे चिप्स ऐसे ही बना लेने हैं। अब सारे आलू के चिप्स बनकर तैयार हो चुके हैं। कितने बढ़िया आलू के चिप्स बने हैं। अब चिप्स बनाते टाइम आलू के अंदर का जो मॉइस्चर होता है उसके कारण ये बहुत ज़्यादा गीले हो जाते हैं, तो किसी सूती कपड़े से इन चिप्स को बहुत अच्छे से पोंछ लेना है। अब क्योंकि हम इन चिप्स को धूप में भी नहीं सुखाने वाले, तो इसलिए इन्हें पोंछ लेना बहुत ज़रूरी हो जाता है। सारे चिप्स को अलटते पलटते बहुत अच्छे से पोंछ लेना है, जिससे कि ज़रा सा भी पानी इनके अंदर ना रहे। अब चिप्स फ्राई करने से पहले एक तैयारी कर लेनी है, तो उसके लिए थोड़ा सा पानी ले लेना है। इसमें डाल लेना है आधी चम्मच नमक। वो आप चाहते हैं तो इसमें आधी चम्मच हल्दी भी डाल सकते हैं, उससे चिप्स का कलर अच्छा आएगा। इसके साथ ही अगर आप किसी व्रत के लिए ये चिप्स बना रहे हैं तो नॉर्मल नमक की जगह आप इसमें सादा नमक डाल सकते हैं। अब चिप्स फ्राई करने के लिए आपका जो तेल चाहिए वो बहुत ज़्यादा हाई गर्म होना चाहिए। आपको हल्के गर्म तेल में चिप्स फ्राई नहीं करने हैं। हाई गर्म तेल में ही फ्राई करने से जो आपके चिप्स हैं बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इन चिप्स को स्टोर कर कर रखना चाहते हैं तो आप एक महीने तक के लिए इन्हें स्टोर कर कर भी रख सकते हैं। ये चिप्स ख़राब नहीं होंगे। चिप्स को चलाते हुए ही फ्राई करना है, जिससे कि जो सारे चिप्स हैं अच्छे से बराबर मात्रा में फ्राई हों।
अब आलू के चिप्स आधे से थोड़ा ज़्यादा फ्राई हो चुके हैं और फ्राई होने के कारण ये थोड़े से हल्के भी हो गए हैं, जिसके कारण ये ऊपर तैरने लगे हैं। तो अब इसी स्टेज पे ना आपको गैस का फ्लेम लो कर देना है।
अब जो नमक और पानी का जो घोल बना के रखा हुआ था वो एक चम्मच इस तरह से इसमें डाल लेना है। अब इस तरह से तेल में पानी डाल लेने से तेल का टेम्परेचर एकदम से कम हो जाएगा, जिसके कारण चिप्स की कुकिंग बहुत धीरे से होगी और चिप्स बहुत ज़्यादा कुरकुरे बनेंगे।
इसके साथ ही चिप्स फ्राई करते टाइम जो लाल पड़ जाते हैं वो बिल्कुल नहीं पड़ेंगे।
फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह से चिप्स बनाएंगे तो आपके जो चिप्स है बहुत जल्दी और बहुत बढ़िया बन के तैयार होंगे। बस आपको छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना है और आपके चिप्स बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे।
चिप्स बनाते टाइम आपको ये जो चिप्स है इस तरह से ही चलाते रहने हैं, जिससे कि सभी चिप्स अच्छे से फ्राई हो पाएँ।
अब ये जो चिप्स है अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो बस धीरे-धीरे करके इन्हें सभी को निकाल लेना है। अब आप इन चिप्स की आवाज़ से ही समझ सकते हैं ये जो चिप्स है कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने इस तरह से चिप्स नहीं बनाए तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। इस तरह से चिप्स बहुत जल्दी और बहुत बढ़िया बनते हैं। इसके साथ इसमें मेहनत भी बहुत कम लगती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।